Hello my dear friends, एक बार फिर से मैं रत्ना मौर्य आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ ट्रिपल फाइव Shakti चैनल में। इस बार वीडियो काफ़ी लेट आया क्योंकि मैं थोड़ा कुछ इम्पोर्टेंट काम में बिज़ी थी फ्रेंड्स, बट आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। Let go तो सभी लोग जानते हैं, अब अब तक आपने letgo करना सीख भी लिया होगा, बहुत सारे लोगों ने सीख लिया होगा, लेकिन आज मैं यहाँ पे आपको letgo करने के कुछ फाइव सिक्स ट्रिक्स शेयर करना चाहती हूँ, टेक्निक शेयर करना चाहती हूँ, जिसका यूज़ करके आपके ट्विन फ्लेम जर्नी में आपके ट्विन फ्लेम का लव आपकी तरफ इंक्रीज़ होगा, बढ़ेगा। अगर वो आपकी केयर नहीं करते, परवाह नहीं करते, तो उनका केयर, केयरफुल नेचर उनका आपके टुवर्ड्स बढ़ेगा, इंक्रीज़ होगा और आप खुद ये नेचर उनका नोटिस करेंगे अगर आप ये सारे टेक्निक्स अप्लाई करते हैं और अपने बिहेवियर में शामिल करते हैं। Letgo के बारे में ये मेरा दूसरा इम्पॉर्टेंट वीडियो है। इसके पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया है कुछ साल पहले, जिस पे लगभग फिफ्टी थाउजेंड व्यूज़ गए हैं और बहुत ही अच्छा वीडियो है। अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग ज़रूर वो वीडियो देख लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूँगी। उसमें letgo के बारे में जितने सारे मिथ्स हैं वो क्लियर करे गए हैं और जो सही तरीका है letgo करने का वो बताया गया है। और वो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं तो आप वो भी देख लीजिएगा। आज तो मैं वो बेसिक चीज़ें नहीं बताने वाली हूँ, लेकिन आज मैं कुछ letgo के बारे में कुछ एडवांस चीज़ें बताने वाली हूँ। तो ये सिक्स letgo की टेक्निक जानने से पहले letgo के बारे में आप थोड़ा बेसिक चीज़ें जान लीजिए। हो सकता है कि कुछ लोग ये वीडियो पहली बार देख रहे हों या letgo के बारे में जानते ही नहीं हो, तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि आप अपने ट्विन फ्लेम को कभी भूल नहीं सकते। जब तक आप अपने ट्विन फ्लेम से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, आपको पता है वो आपका ट्विन फ्लेम है, आपको उनसे बहुत डीप लव है, तो आप उनको इस तरीके से भूल नहीं सकते। तो letgo का मतलब ये नहीं है कि मैं अपने ट्विन फ्लेम को भूल जाऊंगी, मुझे उसकी बिल्कुल भी याद ना आए। अब ध्यान से समझिए letgo का मतलब क्या है। आपको ट्विन फ्लेम जर्नी मिली है आपके ट्विन फ्लेम के साथ, किसी न किसी पर्पस से मिली होगी। तो अब मिले हैं, मिलाया ही गया है, तो किसी कारण से मिलाया गया है, तो जब तक वो कारण, वो लेसन कंप्लीट नहीं होगा, वो पर्पस कंप्लीट नहीं होगा, आप कैसे उन्हें भूल जाएंगे? इतना आसान होता भूलना तो वो आपको भूल जाते हैं, आप उनको भूल जाते हैं। लेकिन आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं कि आप बहुत ट्राई करते हैं, बहुत ट्राई करते हैं, आप नहीं भूल पाते हैं, है ना, क्योंकि वो पर्पस कंप्लीट नहीं हुआ। तो किसी पर्पस से मिले हैं आप लोग, तो ऐसे नहीं भूल जाएंगे, ना आप भूलेंगे ना वो भूलेंगे। तो जो आपके दिल में, दिमाग में Dm को खोने का डर रहता है कि Dm मुझे भूल जाएंगे, आप वो डर भी अपने दिमाग से निकाल दीजिए और ये वहम भी निकाल दीजिए कि आप अपने ट्विन फ्लेम को भूल सकते हैं। तो ये खामखा टेंशन लेकर के, उनको ब्लॉक करके, <laughs> कुछ लोग छोटी छोटी चीज़ होती है डीएम ट्रिगर करते हैं तो डीएम को ब्लॉक कर देते हैं, सोचते हैं कि ब्लॉक कर देंगे तो एनर्जी नहीं जाएगी, ब्लॉक कर देंगे तो फिर मतलब इसका मतलब हम चेज़ नहीं कर रहे हैं, अगर ब्लॉक कर देंगे तो इसका मतलब है कि हमने उसको letgo कर दिया। नहीं भाई, ऐसे letgo नहीं होता है। एनर्जी से डिस्कनेक्ट होना मतलब ऐसा नहीं है कि उनको भूल ही जाना, अब उनकी बिल्कुल भी याद नहीं आएगी। इसका मतलब ये है कि आप उनकी वजह से, यानी जो आपको ट्रिगर कर रहे हैं, जो आपको परेशान कर रहे हैं, उनकी किसी भी हरकत से जो आप अपने अंदर इतना बर्डन महसूस कर रहे हो, इतना हैवी फील कर रहे हो, उस इफ़ेक्ट को letgo कर देना, उस इफ़ेक्ट को अपने ऊपर नहीं पड़ने देना। अगर आप ये कर पा रहे हो तब इसका मतलब होता है कि आप जेन्युइनली उनको letgo कर पा रहे हो। letgo करना मतलब छोड़ना, तो छोड़ना आपको अपने डीएम को नहीं है, छोड़ना है आपको जेलसी को, छोड़ना है डीएम के खोने के डर को, छोड़ना है आपके डीएम के द्वारा जो आपको ट्रिगर मिला है, छोड़ना है जो डिसरिस्पेक्ट आपके डीएम के द्वारा आपको मिली है और जो अंदर आपको हर्ट कर रहा है, उस हर्ट को छोड़ना है। छोड़ना है उस चीज़ को जो आपको बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रही है, जो आप उस पर डिपेंडेंट हो कि ये व्यक्ति मुझे खुश करेगा, तो आप उस डिपेंडेंसी को छोड़िए, उस फीलिंग को छोड़िए जो आपको हर्ट कर रही है, उस नेगेटिव थिंकिंग को छोड़िए जो आपके डीएम की तरफ से आकर के आपके दिमाग में बार-बार चल रही है और आपको हर्ट कर रही है, उन फीलिंग्स को छोड़िए। और इसके अलावा अगर आपको letgo करने में बहुत प्रॉब्लम आ रही है तो इसका सीधा सा मतलब ये है कि आप अपने डीएम को खोने से बहुत ज़्यादा डरते हैं, तो फिर आप इस डर को हील करिए, क्योंकि डरने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ये पर्पस से मिली है जर्नी। जिस तरीके से आप उन्हें याद करते हैं उस तरीके से वो भी आपको याद करते हैं, दोनों का ही एक पर्पस है, दोनों में से कोई एक दूसरे को भूल नहीं पाएगा। और इसके अलावा भी आप बहुत ज़्यादा डर के भी क्या करेंगे, क्योंकि चीज़ें आपके हाथ में नहीं हैं, कुछ चीज़ें प्री डिसाइडेड होती हैं, कुछ चीज़ें आपके इनर वर्क पे होती हैं, तो जितना हो सकता है आपको इनर वर्क करना चाहिए, सिचुएशन को हील करने की कोशिश करनी चाहिए, डरना नहीं चाहिए। डर एक नेगेटिव वाइब्रेशन है, डर की वजह से आपके बीच सेपरेशन और ज़्यादा इंक्रीज़ होता है, क्योंकि डर, फियर एक सेपरेशन कॉन्शियसनेस है और आपको कभी भी सेपरेशन कॉन्शियसनेस मैनिफेस्ट नहीं करनी है, तो इसलिए डरना नहीं है। आपको ईश्वर पे भरोसा करना है कि ईश्वर ने ये जर्नी दी है किसी पर्पज़ से, तो वही आपको मिलाएंगे, वही इस जर्नी को कंप्लीट करने में हेल्प करेंगे। तो आप लगातार कोशिश करते रहिए कि ईश्वर को खुश करिए, ईश्वर से भक्ति कीजिए, उनमें जुड़े रहिए और इनर वर्क करती रहिए। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए अब मैं आपको वो छः टेक्निक्स बताऊंगी जिससे कि आप परफेक्टली letgo करना सीखेंगे, जिससे कि आपके डीएम के दिल में आपका, आपके लिए लव, केयर, प्यार बढ़ेगा और आपके डीएम आपकी केयर करना, आपकी वैल्यू करना, आपकी रिस्पेक्ट करना भी सीखेंगे और उनके नेचर में आपको ये दिखाई देगा, आप मैनिफेस्ट कर लोगे ऐसा उनका नेचर। बट कंडीशन यही है कि ये छः के छः सभी आपको फॉलो करने होंगे। तो चलिए point number one, technique number one, Dm को खुश करने के चक्कर में बहुत ज़्यादा मत रहिए, Dm को खुश करने को प्रायोरिटी ज़्यादा मत दीजिए। बहुत सारी डिवाइन फेमिनिन है जो अपने Dm को खुश करने के चक्कर में खुद को सेक्रीफाइस करती हैं। उनकी जो खुशी है वो जब कॉल मैसेज करना चाहे, वो जब बात करना चाहे, चलो तुम्हारी खुशी तो कर देते हैं। प्यार इतना है कि आप वो जो भी करवा रहे हैं आप वो कर रहे हो उनकी खुशी के लिए, और बदले में आपके Dm को आपकी परवाह भी नहीं है, केयर भी नहीं है, वो आपको ज़्यादा कुछ समझते भी नहीं है, डिसरिस्पेक्ट भी करते रहते हैं। और इस कंडीशन में भी कुछ फेमिनिन Dm को खुश करने के चक्कर में लगी रहती हैं। तो ये बहुत ही गलत तरीका है। इससे आपके Dm का प्यार कभी बढ़ता नहीं है, ऊपर से कम होता है और उनके दिल में आपकी रिस्पेक्ट, आपकी वैल्यू भी घटती है। तो कोई भी फेमिनिन अगर ऐसा करती हैं तो ये करना बंद कीजिए। हमेशा अपनी खुशी को प्रायोरिटी दीजिए और साथ में सबसे पहले ईश्वर की खुशी को प्रायोरिटी दीजिए। आपको ट्विन फ्लेम जर्नी में भगवान को खुश करने आप आए हो तो जो भी एक्शन लीजिए, जो भी कीजिए, ईश्वर को प्रसन्न करने के लिए कीजिए, ट्विन को प्रसन्न करने के लिए नहीं। Dm को खुश करने के चक्कर में आप सिर्फ तभी पड़ेंगे जब सामने से आपका Dm आपके साथ रिस्पेक्टफुली व्यवहार कर रहा है, अच्छे से रह रहा है, अच्छे से बात कर रहा है, जो वो आपके लिए एफर्ट्स ले रहा है, एक्शन ले रहा है, जब वो सब कुछ कर रहा है आपके लिए, आपको दिखाई दे रहा है वो चीज़ें, तब आप उसके लिए भी करिए। फिर आप उसकी खुशियों का खूब ध्यान रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब वो आपकी डिसरिस्पेक्ट कर रहा है, आपका मिसयूज़ कर रहा है, आपको परेशान कर रहा है, हर्ट कर रहा है, ट्रिगर कर रहा है, आपकी वैल्यू नहीं कर रहा है, उस वक्त आप उसकी खुशी के बारे में या उसको खुश करने के चक्कर में जितना ज़्यादा पड़ोगे उतना ही ज़्यादा इसका इफ़ेक्ट नेगेटिवली उसके ऊपर पड़ेगा। पॉइंट नंबर दो, ध्यान से सुनिएगा। आपके Dm अगर आपके ऊपर एहसान जता रहे हैं या आपको भीख का प्यार दे रहे हैं या फिर एहसान जता के कि चलो इसके लिए बात कर लेता हूँ, चलो तुम चाहती थी इसलिए कॉल मैसेज कर लिया, चलो ठीक है मैं अपने लिए नहीं तुम्हारे लिए मैसेज कर ले रहा हूँ, मैं तो तुम्हारी खुशी चाहता था इसलिए कर लिया, तो ये चीज़ आप एक्सेप्ट मत कीजिए। भीख का प्यार मत लीजिए, एहसान जता के दिया गया प्यार एक्सेप्ट मत करिए, एहसान जता के दिया गया कॉल मैसेज ये सब एक्सेप्ट मत कीजिए। प्यार की भीख मत मांगिए और एहसान जता के दिया गया प्यार अपने Dm का एक्सेप्ट मत कीजिए। आप शिव Shakti देखिए, शिव Shakti जो होते हैं ना वो बराबर होते हैं, उनमें कोई छोटा या बड़ा नहीं होता, दोनों एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते हैं। पर क्या होता है ना, जो महिलाएं हैं ना डीएफ एनर्जीज, उनके अंदर शुरू से ही ये जो समाज ने ऐसा डाल रखा है कि पति परमेश्वर होते हैं, वो बहुत महान होते हैं, वो सुपीरियर होते हैं और आपको तो उनके कदमों में रहना है या उनकी सब बात माननी है, वो कंट्रोल करते हैं और आपको कंट्रोल में रहना है। तो ये जो माइंडसेट है ना आपके अंदर बहुत ज़्यादा है, इसलिए कभी कभी आप उनको खोने से इतना डरते हो कि आप वो सारी चीज़ें करते हो जो आपको खुद खुशी नहीं देती और आप बराबर भी अपने आप को नहीं समझते। आप अपने आप को कहीं ना कहीं लो समझ रहे होते हो और उनको अपने दिमाग में बहुत हाई पे रख देते हो और फिर उसी हिसाब से आप रिएक्ट करते हो, जिससे कि अपने आप ही उनका ईगो बूस्ट होता है और आपका ईगो डाउन होता है, आपका सेल्फ रिस्पेक्ट डाउन होता है।
और आपके अंदर की सेल्फ वर्थ भी आपको डाउन जैसी महसूस होती है। देखिए, खुद को फ्रस्ट्रेटेड रख के अगर आप कोई काम करेंगी, कोई डिसीजन लेंगी, तो वो उस वक्त तो ठीक है, जैसा भी लगेगा वैसा लगेगा, लेकिन बाद में धीरे धीरे आपके अंदर गुस्सा बन के एकत्रित होता रहेगा और फिर एक साथ ही कभी भड़ास बन के निकलेगा और फिर आप कोई गलत डिसीजन ले सकते हो या फिर डीएम को छोड़ने का मन करेगा, जर्नी को छोड़ने का मन करेगा, गुस्सा आएगा, इनर वर्क छोड़ने का मन करेगा, ऐसा कुछ हो सकता है। इसीलिए अपने आप को डीएम को बराबर समझो, शिव शक्ति बराबर होते हैं, बराबर की रिस्पेक्ट दीजिए और रिस्पेक्ट की हकदार अपने आप को मानिए, ठीक है। अब तीसरा पॉइंट है फ्रीडम। फ्रीडम माइंडसेट हील कीजिए, फ्रीडम रखिए। आपके डीएम या फिर कोई भी कंट्रोलिंग बिहेवियर नहीं झेल पाता है तो आपके डीएम आपसे डर जाते हैं जब आप बहुत ज़्यादा अपना प्यार उनके ऊपर थोपते हो, बहुत ज़्यादा उन्हें कंट्रोल करते हो कि नहीं ऐसा कीजिए वैसा कीजिए, नहीं आप जल्दी से अवेकन हो जाइए, नहीं तो आप ये इनर वर्क करिए, नहीं तो आप मानिए इस चीज़ को जो मैं कह रही हूँ। नहीं, ऐसा नहीं करना है। जैसा वो सोचते हैं उनको वैसा सोचने दीजिए, जैसा वो समझते हैं, जो वो सोच समझ के साथ वो अपनी ज़िंदगी में डिसीजन लेना चाहते हैं उन्हें लेने दीजिए। उनकी बाउंड्रीज़ की रिस्पेक्ट करिए, उनके डिसीजन की रिस्पेक्ट करिए। भले वो डिसीजन आपको उस वक्त आपके पर्सपेक्टिव से गलत लग रहा हो, लेकिन फिर भी उन्हें करने दीजिए, क्योंकि उसी में उनका लेसन छिपा है। इससे आप और उनके बीच का एक जो हारमोनियस रिलेशन है वो बना रहता है, एक अटैचमेंट बना रहता है। बहुत ज़्यादा कंट्रोल करने से आपके और उनके बीच ट्रिगर्स बढ़ते हैं, लड़ाई झगड़े बढ़ते हैं, एक डिससेटिस्फैक्शन की एनर्जी बढ़ती है, जिससे कि आपका यूनियन और डिले होता है और आप दोनों के बीच में एक सेपरेशन वाली स्टेज बढ़ जाती है। इससे कुछ फ़ायदा नहीं होता बल्कि नुकसान ही होता है। अब सुनिए चौथा पॉइंट और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट। अगर आप इतनी डेस्परेट फीलिंग में हो, इतनी डेस्परेट एनर्जी है, इतना प्यार करते हो अपने डीएम को कि आपकी फीलिंग संभाले नहीं संभल रही है, आप चेज़ कर ही दे रहे हो और आप चाह के भी अपने डीएम को भूल नहीं पाते हो, उनको letgo नहीं कर पाते हो, जैसा सोच रहे हो या जैसे मैं सारी चीज़ें बता रही हूँ आप उसको अप्लाई ही नहीं कर पा रहे हो, तो आप ये चीज़ करिए जो मैं बता रही हूँ। अपने डीएम का नाम, जैसे कि आपको अपने डीएम की बहुत याद आ रही है तो अपने डीएम का नाम मत लीजिए। डीएम के नाम की जगह आप कृष्ण कृष्ण बोलिए। जैसे डीएम को याद कर रहे हो, याद डीएम को कर रहे हो, लेकिन उनका नाम मत लीजिए। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर आपके डीएम का नाम गंगा प्रसाद है तो आप गंगा प्रसाद मत बोलिए, आप कृष्ण कृष्ण बोलिए या शिव शिव बोलिए गंगा प्रसाद की जगह। उनके नाम को कृष्ण में बदल दीजिए, कृष्ण कृष्ण बोलिए या उनको शिव शिव बोलिए या महादेव महादेव बोलिए। अगर आप मैस्कुलिन है तो फिर शक्ति शक्ति बोलिए, राधा राधा बोलिए, ऐसा ऐसा कुछ भी बोलिए, बट रिप्लेस करके बोलिए अपने इष्ट देव से। और बीच बीच में असली देवी देवता यानी असली श्री कृष्ण और शिव का नाम याद करते हुए, उन्हें याद करते हुए अपने हार्ट पेन को कम करने के लिए प्रार्थना कीजिए कि भगवान मेरे दिल का पेन, मेरे डीएम के दिल का पेन कम हो जाए।
इस टेक्निक से धीरे धीरे आपका जो हार्ट पेन होगा ना वो कम होगा और आपके अंदर पेशेंस बढ़ेगा और आप अपने डीएम के अंदर ईश्वर का भाव कर पाओगे। भगवान आपके और उनके बीच इनवाइटेड रहेंगे तो वो संभालेंगे आप दोनों। क्योंकि सच यही है कि आपके डीएम के रूप में स्वयं ईश्वर ही आपको प्रेम करते हैं। आपका डीएम तो एक निमित्त मात्र है। वो प्रेम जो आपको अपने डीएम से महसूस हुआ वो ईश्वर की बदौलत, वो ईश्वर का प्रेम है। वही ईश्वर जब बबल फेज़ में अपनी कृपा रखते हैं तो वही डीएम आपके साथ बहुत अच्छा बिहेव करता है, और वही ईश्वर की कृपा जब हट जाती है तो वही डीएम आपकी डिसरिस्पेक्ट करता है, आपसे सही तरीके से बिहेव नहीं करता है। फिर आपको पुश किया जाता है कि आप कर्म क्रिएट करो, प्यार दो, फिर आपको आपके डीएम के रूप में रिटर्न में ईश्वर आपको प्यार भेजेंगे। यही प्रोसेस है। इससे आपके अंदर की जो डीप डेस्परेट फीलिंग है वो अपने आप ही letgo हो जाएगी और आपके डीएम को आपकी डेस्परेट एनर्जी पिक नहीं होगी। इसके अलावा भी जब आपको बहुत ज़्यादा डीप अपने डीएम की याद आए तो आप उसको भूलने का प्रयास मत कीजिए, उसको ब्लॉक करने, letgo करने का प्रयास मत कीजिए, क्योंकि उस वक्त जितना आप उसे भूलने का प्रयास करोगे आपके माइंड में उसका थॉट और मल्टीप्लाई होगा और आप उसके और ज़्यादा प्यार में पड़ते जाओगे, इससे letgo नहीं हो पाएगा। तो इससे अच्छा ये है कि उस वक्त जब बहुत डेस्परेट फीलिंग आ रही है तो उस वक्त आप अपने डीएम की फ़ोटो देख लीजिए, कॉल बस मत कीजिए, लेकिन आप उन्हें याद कर सकते हो, अपनी फीलिंग को रोकिए मत, फील कर सकते हो, अपने डीएम को याद कर सकते हो, लाइट महसूस करिए। जब डेस्परेट फीलिंग थोड़ा सा कम हो जाए तब आप अटैचमेंट या मोह से रिलेटेड और जो लव का पेन है इनसे रिलेटेड आप संतों की वाणी सुन सकते हो, महापुरुषों के विचार सुन सकते हो, जिससे आपका सबकॉन्शियस माइंड हील होगा और आपका जो डीप अटैचमेंट इशू है वो हील होगा ऑटोमेटिक। ध्यान रहे कि कभी-कभी सुनने से अटैचमेंट हील नहीं होता। फिर अगर आपको अटैचमेंट इशू संतों की वाणी या महापुरुषों की वाणी सुन के हील करनी है तो आप रेगुलर बेसिस पे कुछ ना कुछ सर्च करें, कुछ ना कुछ सुने इसके बारे में, तभी उस पर्टिकुलर इशू से रिलेटेड आपका सबकॉन्शियस माइंड हील होगा और आपके सबकॉन्शियस माइंड रीप्रोग्राम होगा, पुराने नेगेटिव थॉट्स चले जाएंगे और नए थॉट्स आपके सबकॉन्शियस माइंड में प्लांट हो जाएंगे। और फिर आपको अपने डीएम से या किसी से भी बहुत ज़्यादा अटैचमेंट या मोह की जो इशू है वो परेशान नहीं करेगी, आप बैलेंस महसूस करने लग जाएंगे धीरे धीरे। अब पांचवा नंबर और सबसे इम्पॉर्टेंट सुनिए ध्यान से, जब भी आपको डीप अपने डीएम की याद आए और आपको मन करे कि मैं उसको letgo कैसे करूं या नहीं मैं कर पा रही हूं, तो उस वक्त आप अपने ईश्वर को इनवाइट करिए, जिनको भी आप मानते हो, गॉड को इनवाइट करिए और अपना पूरा टाइम उन्हें सरेंडर करें याद करने का। मतलब एक छोटा सा प्रेयर करना है कि हे भगवान, जितनी देर मैं अपने डीएम को याद कर रही हूँ ये टाइम आपको सरेंडर, मैं आप ही को याद कर रही हूँ, मैं आपको इनवाइट कर रही हूँ, ये टाइम पूरा इसका चार्ज मैं आपको दे रही हूँ, अब आप देख लीजिए, मुझे तो ज़बरदस्ती याद आ रही है, मैं तो रोक नहीं पा रही। इस प्रकार प्रेयर करके गॉड को इनवाइट करके उन्हें सरेंडर कर दीजिए। अब उसके बाद आपको याद आ रही है अपने Dm की, आने दीजिए। धीरे धीरे अपने आप ही आपको पॉजिटिव महसूस होगा, याद कम हो जाएगी, आपको Dm को याद करने का गिल्ट भी नहीं रहेगा। और अगर आपको ये लगता है कि Dm को याद करने से मेरी एनर्जी Dm की तरफ एक्सचेंज हो रही है, तो आपकी एनर्जी भी एक्सचेंज नहीं होगी। यानी अगर एक्सचेंज होना ज़रूरी है तो ही एक्सचेंज होगी, नहीं ज़रूरी है तो आपने गॉड को सरेंडर कर दिया है ना इनवाइट करके, तो वो संभाल लेंगे। उस कंडीशन में जो भी होगा सबसे सही होगा। और अब सबसे लास्ट और छठा टेक्निक, अगर आपने 100% ट्विन फ्लेम जर्नी को क्लेम कर ही लिया है, ट्विन फ्लेम जर्नी में आप हैं, ट्विन फ्लेम जर्नी पर आप विश्वास करते हैं और आपने मान लिया है कि यही मेरा ट्विन फ्लेम है, तो आप अपने Dm की गलतियाँ माफ़ करिए, उनको फॉरगिव करिए, क्योंकि वो अपनी मर्ज़ी से चीज़ें नहीं कर रहे हैं, उनके द्वारा ट्रिगर करवाया जा रहा है, तो उन्हें माफ़ करिए। माफ़ करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आपकी अवेकनिंग हो रही है, उनकी अवेकनिंग नहीं हो रही है, तो वो बहुत सारी गलतियाँ नेचुरली करेंगे। तो जैसे हम अपनी फैमिली को माफ़ कर देते हैं, हमारा फैमिली मेम्बर कुछ भी करे हम उसे माफ़ कर देते हैं, वैसे आपको अपने Dm को भी माफ़ करना होगा। ये अनकंडीशनल लव में आता है। उन्हें दिखाइए, जताइए मत कि आपने उन्हें माफ़ कर दिया है, लेकिन मन में माफ़ कर दीजिए। सच्चा प्यार पाना है तो इतना बड़ा दिल तो आपको रखना पड़ेगा। सामने से ट्रिगर आ रहा है, डिसरिस्पेक्ट आ रहा है, तो जो आपको एक्शन लेना चाहिए वो एक्शन आप ज़रूर लीजिए, लेकिन मन से हमेशा माफ़ करे रहिए, क्योंकि आपको उन्हें मैनिफेस्ट करना है, अट्रैक्ट करना है, वो मुंह से बोल के नहीं करना है। अपना प्यार बहुत ज़्यादा एक्सप्रेस करके ये बता के कि मैं तो आपसे बहुत प्यार करती हूँ, मैं आपके लिए ये कर सकती हूँ, वो कर सकती हूँ, इतना सब कुछ दिखा के उनको वो फिर अट्रैक्ट नहीं होते हैं। आपको इस सब चीज़ों को मन में रखना है, साइलेंट लव करना है। उतना ही बोलिए जितना वो समझ सके। नहीं समझ पा रहे हैं तो मत बोलिए, साइलेंट रहिए, मन में रखिए, जताइए मत बहुत ज़्यादा, सही समय आने पे ही जताइए। इतना ही letgo करना होता है। अगर आप ये, ये सब आप फॉलो कर रहे हैं तो इसका मतलब आपने अपने Dm को letgo कर रखा है। अब आपके Dm का आपको वेट करना है। ऐसा नहीं है कि तुरंत ही letgo करते हुए तुरंत ही बदल जाएंगे। कहीं कभी-कभी तुरंत ही रिएक्शन आता है सामने वाले का, लेकिन कभी-कभी उनका ईगो, अहंकार टूटने में, उनकी अवेकनिंग होने में थोड़ा समय लगता है। तो आप अपना ये सारा फॉलो करते हुए थोड़ा पेशेंसली वेट करें। पक्का अगर आप ये सारी चीज़ें फॉलो करते हैं ना तो उनको खुद लगेगा कि आप जैसी समझदार और कोई लड़की नहीं है, आप जैसी समझदार उनके जीवन में और कोई नहीं है, ऊपर से आप इतना उनसे प्यार भी करते हो, तो आपकी वैल्यू अपने आप ही उनके मन में बढ़ जाएगी। और ऊपर से ये सब कुछ फॉलो करने से जो आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ होगी, जो आपके अंदर स्ट्रेंथ आएगी, सिचुएशन को हैंडल करने की जो क्षमता आएगी, वो सब अलग ही लेवल की होगी। इससे आपकी हीलिंग भी होगी। और बाद में जब आप अपने ट्विन फ्लेम के साथ हारमोनियस यूनियन में आ जाओगे, थ्री डी यूनियन में आ जाओगे, तो इन सब चीज़ों की आपको बहुत ज़रूरत पड़ेगी। उस वक्त तक अगर आपने ये सब पॉइंट्स नहीं सीखे हैं तो विश्वास मानिए इतना ट्रिगर होगा आप संभाल नहीं पाओगे, क्योंकि ये सब अगर आपने नहीं सीखा है तो आप अपने ट्विन फ्लेम के साथ रह नहीं सकती, क्योंकि समय समय पे थोड़े थोड़े समय पे इतने ट्रिगर्स होते हैं कि आप नहीं संभाल सकते, सेपरेशन हो ही जाएगा। तो आपको ये सब कुछ सीखना ही है, इन सब चीज़ों को अपने अंदर लाना ही है, इन क्वालिटीज़ को। इसके अलावा आप डिवाइन प्लान पे ट्रस्ट कीजिए, डीएम को खोने का बिल्कुल मत डरिए। जो प्रोसेस आपको बताया जा रहा है ट्विन फ्लेम में यूनियन का यही प्रोसेस है, इस क्वालिटी को ला करके ही यूनियन होता है और ये सारा प्रोसेस आप फॉलो कीजिए, डेफिनेटली आपके ट्विन फ्लेम के दिल में आपके लिए प्यार बढ़ेगा और डेफिनेटली वो भी आपको खोने से डरने लगेंगे। आप ये सब फॉलो कर रहे हो तो वो आपकी केयर करने लगेंगे, परवाह करने लगेंगे और आपका उनका बिहेवियर ये दिखेगा भी आपके टूवर्ड्स। तो डीएम को letgo करने के लिए आपको क्या-क्या सीखना है? एक तो फ्रीडम दे, देनी सीखनी है, दूसरा उसकी खुशियों को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी पे मत रखिए, गॉड को खुश करने का प्रयास करिए। तीसरा, भीख मत मांगिए प्यार की, है ना, एहसान जता के दिया गया प्यार एक्सेप्ट मत कीजिए। चौथा, बहुत डेस्परेट एनर्जी है तो अपने आप को संभालिए, अपनी फीलिंग को संभालिए, गॉड को इनवाइट करिए और उनका नाम से अपने डीएम को बुलाइए। पांचवा, डीएम के सामने अपनी फीलिंग का बहुत ज़्यादा दिखावा मत कीजिए, बोल बोल के जताइए मत, बल्कि सीक्रेटली साइलेंटली मैनिफेस्ट कीजिए। इसके अलावा भी कुछ और पॉइंट्स बताए हैं मैंने, उसका भी ध्यान रखिए। तो okay my dear friends, hope कि इस वीडियो से आपकी हेल्प हुई हो। तो अपना ख्याल रखिएगा। राधे राधे, जय श्री कृष्ण।